हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अदरक के फायदों और कैसे आप इसको उपयोग कर सकते हैं। सालों से हर भारतीय रसोई में अदरक को इस्तेमाल में लाया जाता रहा है। वजह है इसका खास स्वाद, लेकिन क्या आप जानते हैं कि भोजन में स्वाद लाने के साथ ही अदरक कई औषधीय गुणों से भी समृद्ध है। यही वजह है कि अदरक को कई स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से राहत पाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। पाचन को मजबूत करे। अदरक खाने के फायदे कई हैं, जिनमें पाचन प्रक्रिया में सुधार भी शामिल है। अदरक कब्ज, पेट दर्द, पेट की ऐंठन, मरोड़ व गैस जैसी कई समस्याओं से राहत दिलाने में सहायक साबित होता है। वहीं यह अपच की समस्या को ठीक करने में भी मददगार होता है। इस आधार पर यह माना जाता है कि अदरक के फायदे पेट के लिए प्रभावी हैं। साथ ही यह पाचन को मजबूत बनाने का भी काम करता है। कैंसर से बचाव। कैंसर से बचाव में भी अदरक का उपयोग लाभकारी परिणाम प्रदर्शित करता है। दरअसल अदरक में एंटी इन्फ्लामेटरी सूजन कम करने वाला और एंटी कैंसर कैंसर के प्रभाव को कम करने वाला गुण मौजूद होता है। इस गुण के कारण अदरक स्तन कैंसर, गर्भाशय के कैंसर और लिवर कैंसर से बचाव में सकारात्मक प्रभाव प्रदर्शित करता है। इस आधार पर यह कहना गलत नहीं होगा कि अदरक खाने के फायदे कुछ हद तक कैंसर से बचाव में मददगार साबित होते हैं। अल्जाइमर में पहुंचाए लाभ। अल्जाइमर दिमाग से संबंधित एक तंत्रिका विकार है, जिसमें बढ़ती उम्र के साथ लोगों में भूलने की समस्या देखी जाती है। अदरक का उपयोग कर इस समस्या के बढ़ते प्रभाव को काफ़ी हद तक नियंत्रित करने में मदद मिलती है। अदरक में जिंजरोल, शोगोल और जिंजरोन जैसे कई फाइटोकेमिकल्स मौजूद होते हैं, जो दिमाग को संदेश पहुंचाने वाले न्यूरॉन की प्राकृतिक क्षति को रोकने में मदद करते हैं। इससे अल्जाइमर की समस्या में काफ़ी हद तक राहत मिलती है। इस आधार पर यह माना जाता है कि अदरक का उपयोग कर अल्जाइमर के प्रभाव को कुछ हद तक नियंत्रित करने में मदद मिलती है। मतली व उल्टी में पहुंचाए आराम। मतली व उल्टी की समस्या में भी Ginger के फायदे हासिल किए जाते हैं। अदरक में एंटीएमेटिक, मतली और उल्टी के आभास को कम करने वाला प्रभाव पाया जाता है। इस प्रभाव के कारण अदरक मुख्य रूप से गर्भावस्था और कीमोथेरेपी के बाद होने वाली मतली की समस्या से राहत दिलाता है। ऐसे में यह कहा जा सकता है कि अदरक का उपयोग कर मतली व उल्टी की समस्या से राहत पाने में मदद मिलती है। दर्द को करे कम। अदरक में एनाल्जेसिक दर्द निवारक गुण पाया जाता है। इस गुण के कारण अदरक खिलाड़ियों में अधिक तनाव के कारण होने वाले मांसपेशियों के दर्द पर व्यापक प्रभाव छोड़ सकता है। अदरक मासिक धर्म के दर्द को नियंत्रित करता है। इन दोनों तथ्यों को देखते हुए यह कहना गलत नहीं होगा कि अदरक के औषधीय गुण मांसपेशियों में खिंचाव, तनाव व सूजन के कारण होने वाले दर्द को कम करने में मदद करते हैं। मासिक धर्म में अदरक के फायदे। जैसा कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि अदरक में दर्द निवारक और सूजन को कम करने वाले गुण मौजूद होते हैं। यह गुण मांसपेशियों के खिंचाव और तनाव को दूर करने के साथ साथ मासिक धर्म के दौरान होने वाले दर्द से राहत दिलाने में भी सहायक साबित होते हैं। ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि मासिक धर्म की पीड़ा से बचाव के लिए भी Ginger के फायदे कारगर साबित हो सकते हैं। माइग्रेन के लिए अदरक में दर्द निवारक गुण मौजूद होते हैं। यही दर्द निवारक गुण माइग्रेन की समस्या भी सहायक साबित होता है। अदरक का रस माइग्रेन के तीव्र दर्द को नियंत्रित कर आराम पहुंचाने का काम करता है। ऐसे में यह कहा जाता है कि माइग्रेन पीड़ित के लिए अदरक का सेवन लाभदायक साबित होता है। हृदय स्वास्थ्य बनाए रखे। हृदय स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए भी अदरक का सेवन किया जाता है।
दरअसल, विशेषज्ञों के मुताबिक अदरक के औषधीय गुण कई हैं। इनमें सूजन, मुक्त कणों का प्रभाव, खून जमने की प्रक्रिया, बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर और लिपिड को नियंत्रित करने की क्षमता शामिल है। यह सभी प्रभाव संयुक्त रूप से हृदय स्वास्थ्य को प्रभावित कर उसे स्वास्थ्य बनाए रखने में मदद करते हैं। यह माना जा सकता है कि अदरक का सेवन कर हृदय स्वास्थ्य को बरकरार रखने में मदद मिलती है। कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करे। अदरक में हाइपोटेंसिव ब्लड प्रेशर कम करने वाला प्रभाव पाया जाता है। अदरक का रस लिपिड को नियंत्रित करने के साथ ही बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी मदद करता है। इन दोनों तथ्यों को देखते हुए यह माना जाता है कि अदरक कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर दोनों को नियंत्रित करने में सकारात्मक प्रभाव प्रदर्शित कर सकता है। डायबिटीज नियंत्रण में सहायक। अदरक पर की गई एक रिसर्च में इसे डायबिटीज पर प्रभावी पाया गया है। माना गया कि यह बढ़े हुए ब्लड शुगर की मात्रा को नियंत्रित करने के साथ ही इंसुलिन की सक्रियता को बढ़ाने का भी काम करता है। इस तरह यह व्यापक रूप से डायबिटीज की समस्या में प्रभावी साबित होता है। वजन घटाने में मददगार। बढ़ते हुए वजन को नियंत्रित कर उसे कम करने में भी अदरक का इस्तेमाल फायदेमंद साबित होता है। अदरक एक फैट बर्नर की तरह काम करता है और पेट, कमर और कूल्हों पर जमी चर्बी को कम करने में सहायक साबित होता है। वहीं यह मोटापा पैदा करने वाले जोखिमों को दूर रखने में भी मदद कर सकता है। संतुलित खान पान के साथ अदरक का सेवन किया जाए तो निश्चित तौर पर वजन कम करने में मदद मिलती है। आप चाहे तो वजन कम करने के लिए अदरक को डिटॉक्स ड्रिंक में भी शामिल कर सकते हैं। प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाए। अदरक का सेवन कर शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बनाए रखने में भी मदद मिलती है। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट, मुक्त कणों को नष्ट करने वाला और एंटी इंफ्लामेटरी सूजन कम करने वाला गुण तो पाया ही जाता है। साथ ही इसमें इम्यूनोन्यूट्रिशन गुण भी मौजूद होता है, यानी यह प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ावा देने में भी मददगार साबित होता है। इसके लिए आप अदरक के पाउडर का चाय या काढ़ा में इस्तेमाल कर सकते हैं। इन्फेक्शन से करे बचाव। अदरक को सालों से कई शारीरिक समस्याओं से राहत पाने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता रहा है। इन समस्याओं में इन्फेक्शन से बचाव भी शामिल है। बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण से बचाव करने में मदद करता है। अदरक के गुण सामान्य सर्दी, जुकाम, गले की खराश और बुखार के संक्रमण से भी बचाव में कारगर साबित होते हैं। सर्दी या बुखार के संक्रमण से बचने के लिए अदरक का शहद के साथ सेवन करना फायदेमंद साबित होता है। त्वचा के लिए लाभकारी। बेदाग और कील मुहासों से रहित त्वचा पाने के लिए भी अदरक का इस्तेमाल फायदेमंद साबित होता है। मुहासे और दाग धब्बों की समस्या से राहत दिलाने में अदरक का इस्तेमाल सकारात्मक प्रभाव प्रदर्शित करता है। हालांकि इस आधार पर यह कहना गलत नहीं होगा कि अदरक का सेवन त्वचा पर होने वाली इन समस्याओं से राहत दिलाने में कुछ हद तक फायदेमंद साबित हो ही सकता है। बालों के लिए फायदेमंद। अदरक में एंटीमाइक्रोबियल सूक्ष्म बैक्टीरिया को नष्ट करने वाला गुण पाया जाता है। वहीं बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण भी बाल झड़ने की समस्या देखी जाती है। ऐसे में अगर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण बाल झड़ने की समस्या से परेशान है तो यह अदरक के गुण मददगार साबित होते हैं। अदरक के फायदे जानने के बाद अदरक का उपयोग करने का तरीका आसानी से समझा जाता है। सब्जी में तड़का लगाने के लिए अदरक का उपयोग किया जाता है। अदरक का अचार बनाकर इसे अपने आहार में शामिल किया जाता है। यह स्वादिष्ट भी लगेगा और इससे अदरक के फायदे भी हासिल होंगे। इसके अलावा अदरक की चाय बनाकर पीते हैं। वहीं अदरक के पाउडर का भी सेवन किया जा सकता है। इसके अलावा अदरक को लंबा और पतला काटकर फिर इस पर नमक, मिर्च और अपनी पसंद का मसाला लगाकर धूप में सुखा लें। फिर इसे आप कभी भी खा सकते हैं। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल Herbal Kisan के साथ। धन्यवाद।